नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल Purity of life में मैं Neelam Shukla आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, Ekadashi का व्रत सभी व्रतों में श्रेष्ठ माना गया है। भगवान श्री हरि विष्णु को समर्पित है ये व्रत। आज के दिन भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा आराधना की जाती है, इनके मंत्रों का जाप किया जाता है और भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा पाने के लिए Ekadashi का व्रत किया जाता है। Ekadashi का व्रत करने से समस्त प्रकार के पापों से, संतापों से, दुख दरिद्रता से मुक्ति मिल जाती है। जीवन में सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है, समस्त प्रकार की कामनाएं पूर्ण हो जाती हैं Ekadashi का व्रत विधि विधान से करने से और आज के दिन भगवान श्री हरि विष्णु की नियम पूर्वक पूजा करने से। वैशाख मास जो कि भगवान श्री हरि विष्णु के प्रिय मास में से एक माना जाता है और इस मास में कृष्ण पक्ष में पड़ने वाली Ekadashi को वरुथिनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। तो आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ कि वरुथिनी एकादशी कब है, वैशाख मास के कृष्ण पक्ष में आने वाली Ekadashi का व्रत हमें कब रखना है, पारण का शुभ मुहूर्त क्या है और आज के दिन हमें भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा कैसे करनी चाहिए, कौन सी विशेष विधि से हम भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा करें जिससे कि हमारी जो भी कामना है वो भगवान श्री हरि विष्णु पूर्ण करें और इस व्रत का संपूर्ण फल हमें प्राप्त हो, इसके लिए हम किस तरह से भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा करें। आज के दिन वरुथिनी एकादशी का महत्व क्या है, पूजा विधि क्या है, उपाय क्या है, ये सभी बातें मैं आज आपसे इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ। तो सबसे पहले बात करते हैं वरुथिनी एकादशी का महत्व क्या है। दोस्तों, वरुथिनी एकादशी वैशाख मास के कृष्ण पक्ष में आती है और इस Ekadashi का व्रत करने से भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा हमें बहुत ही शीघ्र मिल जाती है। वरुथिनी एकादशी दरिद्रता का नाश करने वाली होती है, कष्टों से मुक्ति दिलाने वाली होती है। इस दिन का व्रत करने से घर में सुख समृद्धि आती है, सौभाग्य में वृद्धि होती है, समस्त प्रकार के जो पाप होते हैं, कायिक, वाचिक, मानसिक, इन सभी पापों का अंत होता है और व्यक्ति को मोक्ष की प्राप्ति होती है। जितना पुण्य कन्यादान से प्राप्त होता है या वर्षों तक तपस्या करने से प्राप्त होता है, उतना ही पुण्य वरुथिनी एकादशी का व्रत करने से प्राप्त होता है, ऐसा शास्त्रों में माना गया है। स्वर्ण दान के बराबर, गौ दान के बराबर पुण्य फल प्राप्त होता है वरुथिनी एकादशी का व्रत नियम पूर्वक करने से और श्री हरि विष्णु की आज के दिन विधि विधान से पूजा करने से। आज वरुथिनी एकादशी पर भगवान विष्णु के वामन अवतार की पूजा की जाती है और पूजा की विधि क्या है ये जान लेते हैं। दोस्तों, जैसे कि Ekadashi पर, हर Ekadashi पर हम भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा करते हैं तो 10वीं तिथि से ही व्रत के नियम प्रारंभ हो जाते हैं। जो लोग भी Ekadashi का व्रत करते हैं 10वीं तिथि के दिन सात्विक भोजन करते हैं। सात्विक मतलब आपको पूरे दिन 10वीं तिथि के दिन ही तामसिक भोजन नहीं लेना है, लहसुन प्याज ग्रहण नहीं करना है। आज के दिन आपको मसूर की दाल भी नहीं खानी चाहिए, बैंगन नहीं खाना चाहिए, इस तरह की चीज़ें जो कि वर्जित हैं, मूली इत्यादि चीज़ें आज नहीं लेनी चाहिए, नहीं ग्रहण करना चाहिए। मांस मदिरा से दूर रहना चाहिए।
शाम को आपको भूमि पर शयन करना होता है रात्रि के समय में, तो संभव हो तो भूमि पर शयन करें और ऐसा अगर संभव नहीं है तो आपका बिस्तर शुद्ध होना चाहिए, इस बात का आप ध्यान रखें। पूर्ण रूप से ब्रह्मचर्य का आज के दिन पालन किया जाता है। और आज आपको चाहिए कि आप शाम को सूर्यास्त के बाद अन्न का भोजन ग्रहण ना करें, मतलब सूर्यास्त से पहले ही आप Ekadashi में यानी कि दसवीं तिथि के दिन जो हम भोजन करते हैं वो सूर्यास्त से पहले कर लेते हैं। अन्न हम दसवीं में रात्रि में ग्रहण नहीं करते हैं, इस बात का ध्यान रखें। Ekadashi के दिन प्रातःकाल जल्दी उठना है और स्नान इत्यादि करने के बाद साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करें। भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा से पहले आपको सूर्यदेव को जल अर्पित करना है। जब आप सूर्यदेव को जल अर्पित करते हैं, थोड़ी सी हल्दी डालकर उसमें सूर्यदेव को जल अर्पित करें, बहुत ही शुभ होता है। और इसके बाद आपको चाहिए कि आप भगवान श्री हरि विष्णु की विधि विधान से पूजा करें। आप चाहे तो चौकी स्थापित कर लें भगवान श्री हरि विष्णु के लिए एक अलग से, जैसे कि एक लकड़ी की चौकी स्थापित करके उसके ऊपर पीला वस्त्र बिछाएं और भगवान श्री हरि विष्णु की मूर्ति या प्रतिमा स्थापित करें। अगर आप धन समृद्धि चाहते हैं, सुख वैभव चाहते हैं, तो आपको चाहिए कि आप आज के दिन भगवान श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की संयुक्त प्रतिमा स्थापित करें और फिर उनकी पूजा आराधना विधि विधान से करें। भगवान श्री हरि विष्णु को पीले पुष्प अर्पित करें, माँ लक्ष्मी को आप आज के दिन लाल पुष्प अर्पित करें, गुलाब के फूल अर्पित करें, गुलाब के फूलों की माला आप माँ लक्ष्मी को अर्पित करें और पीले पुष्पों की माला भगवान श्री हरि विष्णु को अर्पित करनी चाहिए। इससे आपके घर में सुख समृद्धि और धन की प्राप्ति होती है। अगर आप संयुक्त रूप से दोनों की विधि विधान से पूजा करते हैं, दोनों के ही मंत्रों का जाप करते हैं, जैसे कि आप श्री सूक्त का भी पाठ कर लीजिए और विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ भी आज आपको करना चाहिए। इस तरह से आप सुबह पूजा कीजिए, व्रत का संकल्प लीजिए कि आज आप व्रत धारण कर रहे हैं Ekadashi तिथि का, और अगर किसी भी प्रकार से कोई भूल चूक हो जाए आपसे इस व्रत में तो भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा हो और ये जो भी गलतियां हम करते हैं वो भगवान श्री हरि विष्णु क्षमा करें। पूजा में आपको नियम का ध्यान रखना है। पूरे दिन व्रत करते समय नियम ये है कि आज आपको पूरे दिन में किसी के भी बारे में गलत शब्द नहीं बोलना है, अपशब्द नहीं बोलना है, किसी की निंदा नहीं करनी है, किसी की चुगली नहीं करनी है। पूरे दिन भगवान श्री हरि विष्णु के नाम का जप करना है, उनके मंत्र का जप करना है, उनके चरणों में ही आपका ध्यान बना रहे, इस बात का आपको ध्यान रखना है। फलाहार या निर्जल दोनों ही तरह से आप व्रत रख सकते हैं, जैसे आपकी शारीरिक क्षमता है। अगर आप निर्जल रहना चाहते हैं तो पूरे दिन बिना जल के भी आप इस व्रत को कर सकते हैं, अगर आपका शरीर स्वस्थ है, सक्षम है तो, और रखना चाहते हैं तब, नहीं तो आप फलाहार के साथ इस व्रत को रख सकते हैं। दिन में फल इत्यादि लें, अन्न ग्रहण नहीं करना है Ekadashi में अगर आपका व्रत है तो, इस बात का ध्यान रखें। इस तरह से आपको व्रत करना होता है। शाम के समय फिर से आप भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा करेंगे, शुद्ध घी का दीपक जलाइए और भगवान श्री हरि विष्णु के मंत्र का जाप करना है, उनके नाम का स्मरण करें, भजन कीर्तन करें, क्योंकि आज रात्रि में जागरण का भी विधान होता है कि ऐसा नियम है कि अगर रात्रि जागरण करके हम भगवान श्री हरि विष्णु की पूरे रात भजन कीर्तन करते हैं, उनके नाम का स्मरण करते हैं, तो व्रत का हमें बहुत अधिक पुण्य फल प्राप्त होता है। लेकिन अगर पूरी रात्रि जागरण नहीं कर सकते हैं तो जितनी देर भी आप जाग सकते हैं जितनी देर भी आप जागकर भगवान श्री हरि विष्णु के नाम का स्मरण कर सकते हैं उतनी देर आप जरूर कीजिए, जितना भी आपसे संभव हो। रात्रि में आप एक अखंड दीपक भगवान श्री हरि विष्णु के सामने प्रज्वलित कीजिए, जो कि सुबह से लेकर शाम तक जलता रहे। इस दीपक को जलाने से आपके समस्त प्रकार की कामनाएं पूर्ण होती हैं, जीवन के समस्त प्रकार के कष्टों से छुटकारा मिलता है, जीवन के अंधेरे दूर होते हैं, अचानक आने वाली विपत्ति, अचानक आने वाला संकट जो है वो दूर होता है। तो रात्रि में Ekadashi पर अखंड दीपक जरूर प्रज्वलित करना चाहिए। भगवान श्री हरि विष्णु से प्रार्थना करें कि आपकी जो भी परेशानियां हैं, जो भी दुख तकलीफें हैं, भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा से वो दूर हो। इस तरह से आपको Ekadashi का व्रत करना है और अगले दिन द्वादशी पर आपको प्रातःकाल उठकर स्नान करें, फिर से आप भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा आराधना करेंगे और इसके बाद आप अपने भोजन से पहले किसी ब्राह्मण को भोजन कराएं या किसी ब्राह्मण के निमित्त आप दान की सामग्री निकाल दें, भोजन की सामग्री निकाल दें, जैसे फल, अनाज, सब्जियां, जो भी आप दान करना चाहते हैं। पैसे ज़रूर होने चाहिए दक्षिणा स्वरूप उसमें। वस्त्र दान करना चाहते हैं वस्त्र दान कीजिए। जो भी आज आप दान करेंगे इसका पुण्य फल बहुत अधिक प्राप्त होता है। तो दशमी से लेकर Ekadashi तक हमें कोशिश करना चाहिए कि हम ज़रूरतमंदों की मदद करें, किसी के भी काम आ सके, जिसकी ज़रूरत जिस हिसाब से हो। अन्न दान कर सकते हैं, फल दान कर सकते हैं, जल का दान कर सकते हैं, वस्त्र का दान कर सकते हैं और किसी भी ज़रूरतमंद की मदद कर सकते हैं। और कुछ नहीं तो चींटियों को दाना डाल दीजिए, मछलियों को आप आटा डाल दीजिए, ऐसे गाय को रोटी दे दीजिए, जितना आपसे संभव हो, जो आप कर सकें ज़रूर करना चाहिए इस समय में। शुभ मुहूर्त में आपको व्रत खोलना चाहिए। Ekadashi में हमेशा पारण का जो शुभ मुहूर्त होता है वो बहुत महत्वपूर्ण होता है। अगर आप पारण सही समय पर नहीं करते हैं तो इस व्रत का आपको कोई फल प्राप्त नहीं होता है। तो जान लेते हैं कि पारण का शुभ समय क्या है, तिथि कब प्रारंभ हो रही है, व्रत हमें कब करना है। दोस्तों, Ekadashi तिथि प्रारंभ हो रही है 6 मई 2021 को दोपहर 2:10 से और Ekadashi तिथि समाप्त हो रही है 7 मई 2021 की शाम 3:32 पर। तो द्वादशी तिथि समाप्त होगी 8 मई की शाम 5:35 पर। व्रत हमें करना है 7 मई को, शुक्रवार का दिन है, इस दिन हमें व्रत रखना है। पारण का शुभ समय क्या है दोस्तों? 8 मई की सुबह 5:35 से लेकर सुबह 8:16 तक पारण का शुभ समय है। पारण की कुल अवधि है 2 घंटे 41 मिनट की। तो ये बहुत शुभ समय है जब आप पारण कर सकते हैं और पारण आपको इसी समय में करना चाहिए जो शुभ मुहूर्त होता है, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि अगर आप इस व्रत का पारण सही समय में नहीं करते हैं तो इस व्रत का आपको कोई फल प्राप्त नहीं होता है। तो पारण का आप ध्यान रखें। अब बात करते हैं कि Ekadashi के दिन किस तरह से भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा आराधना करें जिससे कि हमें व्रत का संपूर्ण फल प्राप्त हो। किसी भी कामना से हम व्रत कर रहे हैं तो हमारी वो कामना बहुत शीघ्र पूर्ण हो जाए। Ekadashi पर आपको चाहिए, Varuthini Ekadashi पर भगवान श्री हरि विष्णु को आप पीले फल अर्पित करें, पीले रंग की मिठाई अर्पित करें, पीले पुष्प भगवान श्री हरि विष्णु को अर्पित करें। और आज आप अगर केसर युक्त खीर अर्पित करते हैं, जैसे मखाने की खीर बना लीजिए, इसमें आपको केसर डालना है और इसमें तुलसी दल जरूर डालना है और तब आप भगवान श्री हरि विष्णु को अर्पित करें। आपके मन की हर इच्छा भगवान श्री हरि विष्णु पूर्ण कर देते हैं और व्रत का संपूर्ण फल, शुभ फल हमें प्राप्त होता है। Varuthini Ekadashi के दिन एक विशेष उपाय है जो आपको जरूर करना चाहिए। अगर आपके आसपास कहीं भी पीपल का पेड़ है घर के आसपास, तो आपको सुबह वहां पर जाकर पीपल के वृक्ष में जल अर्पित करना है। थोड़ा सा दूध, कच्चा दूध आपको लेना है गाय का, और गाय का ना मिले तो आप कोई सा भी दूध ले सकते हैं। कच्चा दूध लीजिए और थोड़ा जल डालिए, गुड़ डालिए और ये ले जाकर पीपल में अर्पित कीजिए। इससे आपके पितरों की कृपा मिलती है। आज का दिन भगवान श्री हरि विष्णु का दिन है और पीपल के वृक्ष में भगवान विष्णु का वास माना जाता है। तो आज अगर आप पीपल की पूजा करते हैं तो बहुत शुभ फल की प्राप्ति होती है और बहुत ही शुभ होता है पीपल में जल अर्पित करना Ekadashi तिथि के दिन। तो आज आप जरूर कीजिए। आज आपको अगर धन की कामना है, शुक्रवारी Ekadashi है, विशेष उपाय कीजिए। शुक्रवारी Ekadashi पर भगवान श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की संयुक्त रूप से पूजा अगर करते हैं तो समस्त प्रकार के सुखों की आपको प्राप्ति होती है। जैसे कि शुक्रवार का दिन माँ लक्ष्मी का दिन है और Ekadashi तिथि श्री हरि विष्णु का दिन, तो बहुत शुभ संयोग है। आप माँ लक्ष्मी और श्री हरि विष्णु की विधि विधान से एक साथ पूजा कीजिए। श्री सूक्त का पाठ आपको आज जरूर करना चाहिए। कनक धारा स्तोत्र का पाठ आपको जरूर करना चाहिए। विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ आपको जरूर करना चाहिए। और आज आपको चाहिए कि आप भगवान श्री हरि विष्णु के मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का यथासंभव जप करें। एक माला, 11 माला, 21 माला, जितना आप कर सकते हैं जरूर आपको करना चाहिए। तो इस तरह से आपको उपाय करना है। आज के दिन बहुत विशेष Ekadashi है, ये शुक्रवारी Ekadashi है, तो इसका लाभ उठाइए। अगर आप विधि विधान से श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की पूजा करते हैं, पीपल के वृक्ष की पूजा करते हैं, तो Ekadashi का आपको संपूर्ण फल भी प्राप्त होगा और जिस भी कामना से Ekadashi का व्रत आप कर रहे हैं वो आपकी कामना शीघ्र ही पूर्ण हो जाएगी। तो उम्मीद करती हूँ वैशाख मास में आने वाली Varuthini Ekadashi की जो मैंने आपको जानकारी दी वो आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगी। वीडियो आपको अच्छी लगी हो, आपके लिए हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल बटन को प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस तरह की सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।